नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं Sensibull के इस नए हिंदी डेली Market Analysis वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं हमारा Market Analysis. सबसे पहले देखेंगे जो हमने कल एनालिसिस किया था, आज कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरह का मोमेंटम हमें दे सकता है। तो कल हमने एक सिंपल सी बात कही थी कि बस मार्केट में दोनों ही Nifty और Bank Nifty में दोनों में हमें एक ये इनसाइड कैंडल दिखाई दे रही है। ये कैंडल जिस भी साइड पर हमें ब्रेकआउट, इस कैंडल पे हमें जिस भी साइड पे ब्रेकआउट मिलता है, मार्केट के उस साइड पर जाने की संभावना थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। हमने ये भी बात कही थी कल कि जो Bank Nifty है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है Nifty की कंपैरिजन में, ठीक है। Nifty से आप अगर Bank Nifty को कंपेयर करेंगे तो Nifty उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना कि Bank Nifty स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है, ठीक है। वैसे ही <clears throat> तो अगर आप आज का मोमेंटम देखेंगे तो अगर Nifty Bank Nifty दोनों को ही देखें, दोनों ने ही अपसाइड पर इस कैंडल को ब्रेक किया, परंतु Bank Nifty अगर आप देखेंगे तो Bank Nifty एक अच्छे लेवल के ऊपर ब्रेकआउट देता हुआ यहाँ नजर आ रहा है। तो ये आपको याद होगा जो हमने <clears throat> वीकली एनालिसिस किया था, हमने ये कहा था Nifty और Bank Nifty दोनों के केस में हमने कहा था कि जब तक कि मार्केट इस रेंज में रहेगा, इस रेंज में जब तक है मार्केट तब तक हमें किसी भी तरह के सॉरी किसी भी तरह के बड़े मोमेंटम मार्केट से एक्सपेक्ट नहीं करने चाहिए, ठीक है। जब ये रेंज से मार्केट बाहर निकलेगा तब मार्केट में एक अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। ऐसा हमने डिस्कशन किया था। तो अभी Nifty नहीं बल्कि Bank Nifty ये पर्टिकुलर रेंज से बाहर निकलता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो और दूसरी बात, Nifty में अगर आप देखेंगे तो Nifty फिर से ये जो ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन के आसपास फिर से ट्रेडिंग करना इसने शुरू कर दिया, इसके आसपास फिर ट्रेड करना इसने शुरू कर दिया है। तो <clears throat> एक तो ये अच्छा साइन आज ये कह लीजिए कि अगर मैं आवरली चार्ट ओपन करता हूँ मार्केट का, तो अगर मैं आप आज का चार्ट अगर मार्केट में ओपन करूं तो आपको ये दिखाई दे जाएगा कि बॉस मार्केट में जो पहले आवर का मोमेंटम हुआ उसके बाद पूरे दिन Nifty ने साइडवेज ही मोमेंटम दिया, किसी भी तरह का बड़ा मोमेंटम फिर नहीं दिया, ठीक है। तो ये एक मेरे हिसाब से एक अच्छा साइन है मार्केट के लिए, खासकर Nifty के लिए एक अच्छा साइन है, because अगर यहाँ पर इस पर्टिकुलर जगह पर देखेंगे तो मार्केट मतलब एक ही बार में, एक ही मोमेंटम में, सिंगल मोमेंटम में मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल को क्रॉस करने का ट्राई कर रहा था, ठीक है। यहाँ पर देखिए कितने के ट्राई किए मैं आपको बता देता हूँ। मार्केट पहले, सबसे पहला अगर आप ट्राई देखेंगे यहाँ पर तो ये इस मार्केट को, इसमें नॉर्मल मार्केट ऐसे ही जो मोमेंटम नीचे से लेके आ रहा था मार्केट, उसी मोमेंटम से इसने इसको ट्राई पार करने के लिए कोशिश किया, तो 18,000 पर इसको रिजेक्शन मिला, राइट। उसके बाद मार्केट नीचे आया, फिर से मार्केट ने इसको पार करने की कोशिश किया, फिर से मार्केट में रिजेक्शन मिला, और फिर से इसको पार करने की कोशिश कर रहा है, फिर से रिजेक्शन मिला इसको। तो इस बार ये अच्छा है कि मार्केट इसी के आसपास समय, समय बिता रहा है। तो जब भी, ये मेरा मानना है पर्टिकुलरली कि जब भी मार्केट अगर किसी लेवल पर समय बिताता है तो वो एक बुलिश इंडिकेशन मैं उसको मानता हूँ। मैं क्यों मानता हूँ उसको? क्योंकि अगर मार्केट में किसी तरह का सेल मोमेंटम आना है तो मार्केट में एक सिंपल सी बात है कि जो पैनिक होता है वो बहुत तेज़ी से आता है, बहुत तेज़ी से मार्केट फिर नीचे आता है पैनिक की स्थिति में। तो अगर मार्केट किसी एक जगह पर एक टिका हुआ है तो वहाँ पर ये एक अच्छा साइन है। अब ये अश्योरेंस नहीं है कि इसके बाद मार्केट इसको अपसाइड पर ही ब्रेक करेगा, परंतु एक ये थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी बढ़ जाती है कि हाँ यहाँ पर एक अपसाइड पर मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो अभी एक अच्छी बात यहाँ पर क्या है कि मार्केट जो बैंक्स हैं वो ब्रेकआउट दे रहे हैं, Nifty जो है ब्रेकआउट की स्थिति में खड़ा हुआ है। ठीक है, तो पहला तो मेरी एक्सपेक्टेशन यहाँ से क्या होगी Nifty से कि Nifty यहाँ पर एक हमें फॉलो अप दे। ठीक है, जब तक कि मार्केट एक फॉलो अप नहीं देगा हमें इस जगह पर, तब तक मैं इस ब्रेकआउट को कुछ सही नहीं मानूंगा। और पहली बात कि यहाँ से मैं ये चाहूँगा मार्केट से कि 18,000 का मार्केट लेवल क्रॉस करके यहाँ पर सपोर्ट ले एक बार। ठीक है, तब ये एक, क्योंकि 18,000 के लेवल से मार्केट रिजेक्ट हुआ था, यहाँ से ब्रेकआउट दे, फिर यहाँ पर रिजेक्शन ले, या फिर यहाँ पर समय बिताए, या फिर यहाँ पर समय बिताए, फिर उसके बाद मार्केट पार करे। ठीक है, चाहे यहाँ पर समय स्पेंड करके मार्केट पार करे। ठीक है, थोड़ा सा इसको मार्केट को समय बिताना पड़ेगा इस पर्टिकुलर जोन में यहाँ पर, तो उसके बाद मार्केट में आपको अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है अगर मार्केट को मूव करना है अपसाइड पर, तो उसके <coughs> उसके लिए बता रहा हूँ। और ये एक अच्छा साइन हो गया कि मार्केट में जो रिट्रेसमेंट आना आना है, ये मार्केट अभी रिट्रेस कर रहा है, ये इसी इसी जगह पर मार्केट रिट्रेस कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ से अगर अगर मार्केट को अपसाइड पर जाना है, पोटेंशियल है मार्केट में अगर अपसाइड पर जाने का, तो मार्केट को थोड़ा समय यहाँ पर इस पर्टिकुलर जगह पर या एक ब्रेकआउट देने के बाद यहाँ पर रिट्रेस करके फिर थोड़ा समय बिताकर फिर एक अपसाइड ब्रेकआउट देना पड़ेगा। ठीक है, तब एक अच्छा स्ट्रक्चर मार्केट में बनेगा। ठीक है, ये एक एक तरीके से मार्केट मोमेंटम कर सकता है। तो यहाँ पर हम लोग अभी क्या कर सकते हैं, तो मेरी रात राय तो अभी होगी कि Nifty को थोड़ा सा अवॉइड करने की। ठीक है, खासकर कल के लिए तो Bank Nifty भी आप ऐसा करिए कि जब अगर मार्केट Bank Nifty में आप ट्रेड कर सकते हैं, हालांकि 39,850 के ऊपर अगर मार्केट जाता है तो यहाँ पर आप बाय Bank Nifty में किया जा सकता है। ठीक है, और कल हमने सेल करने के लिए सिंपल सिंपली हमने कहा था कि Bank Nifty आप तो तभी सेल करना है जब 39,000 की मार्केट नीचे जाएगा। ठीक है, और Nifty के लिए सेल करना है तब आपको करना है जब मार्केट <clears throat> ये जो पर्टिकुलर लेवल है 17,470 के नीचे अगर मार्केट जाता है तो ही आपको मार्केट में किसी तरह का सेल प्लान करना है, उससे पहले आप सेल करने का नहीं करें तो बेहतर होगा। क्योंकि ये जो जोन है यहाँ पर आप बेमतलब में अगर ट्रेड लेना चाहेंगे तो फालतू में स्टॉप लॉस हिट होंगे, राइट। और हालांकि ओपन होते ही मार्केट ने मुझे नहीं लगता कि आपको यहाँ पर चांस दिया होगा किसी भी तरह का सेल करने का। ठीक है, तो चलिए अभी देखते हैं यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहला मेरा है कि मार्केट एक फॉलो अप दे अगर पहले, उसके बाद आप क्या कर सकते हैं 17,500, ठीक है, इसका पी यानी पुट सेल यहाँ पर किया जा सकता है। ठीक है, अगर चार्ट्स को देखकर मैं केवल बात कहूँ, बाद में ओपन इंटरेस्ट वगैरह डेटा भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर अगर मार्केट फॉलो अप देता है, अपसाइड पर एक फॉलो अप यहाँ पर दिखाई देता है आपको, तो हम यहाँ पर पुट सेल का एक दिमाग में ख्याल लेके आ सकते हैं। सिमिलरली Bank Nifty में भी अगर मार्केट, अगर यहाँ से मार्केट फॉलो अप देता है तो फिर आप थर्टी नाइन थाउजेंड का पुट्स यहाँ पर, पुट्स यहाँ पर पी या उसके नीचे के जो पुट है वो आप सेल कर सकते हैं, ठीक है। थर्टी नाइन थाउजेंड के पुट्स या उसके नीचे के पुट्स आप मार्केट में सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो रहा हमारा चार्ट्स का एनालिसिस। चार्ट्स जो है ओवरऑल अभी के लिए ऐसा लग रहा है कि खासकर बैंक्स, बैंकिंग सेक्टर जो है, Bank Nifty जो है वो अच्छा बुलिशनेस दिखा रहा है Nifty के कंपैरिजन में। तो अगर बुलिश ट्रेड आपने प्लान करना है तो कल की तरह ही मैं अभी कहूँगा कि Bank Nifty में थोड़ा सा ज़्यादा प्लान, ज़्यादा फोकस करें, ठीक है। Nifty के लिए थोड़ा सा रुक जाइए, यहाँ पर अगर मार्केट अपसाइड पर एक क्लोजिंग और दे देता है तो फिर अपसाइड पर मोमेंटम आपको और ज़्यादा देखने को मिल सकता है, ठीक है। ओपन इंटरेस्ट अगर आप देखेंगे तो ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर अभी के लिए तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि 17,600 और 17,500 ये बहुत अच्छे यहाँ पर सपोर्ट्स बनते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। वहीं अगर मैं रेजिस्टेंस की बात करूँ तो रेजिस्टेंस जो बड़े, हालांकि हर एक स्ट्राइक अभी के लिए रेजिस्टेंस है, because market जो है वो ऐसे लेवल पे, Nifty खासकर एक ऐसे लेवल पे खड़ा हुआ है जहां पर रेजिस्टेंस एक्सपेक्ट करना नेचुरल है, because यहीं से मार्केट कितनी बार रिजेक्ट हो चुका है नीचे साइड पर, ठीक है, कितनी बार मार्केट नीचे साइड पर रिजेक्ट हो चुका है, तो इसलिए रेजिस्टेंस एक्सपेक्ट करना नॉर्मल है। परंतु सबसे बड़ा जो रेजिस्टेंस है वो 18,000 यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से हमें दिखाई दे रहा है। Bank Nifty अगर हम बात करते हैं तो Bank Nifty में 40,000 जो है आज के दिन आप देखेंगे तो दोनों ही Nifty Bank Nifty में पुट सेलिंग ज़्यादा हुई है, कॉल सेलिंग उतनी ज़्यादा नहीं हुई है। और जो रेजिस्टेंस है Bank Nifty में वो 40,000 के अराउंड आपको दिखाई दे रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि 40,000 तक का तो आपको टारगेट Bank Nifty में मोमेंटम मुझे लगता है Bank Nifty में मिल ही जाएगा, because काफ़ी उसके 200 पॉइंट के आसपास ही उसके आसपास घूम रहा है Bank Nifty, राइट। उसके बाद देखते हैं हम किस तरह का मोमेंटम होता है। एफआई डेटा अगर हम लोग देखते हैं तो एफआई डेटा यहाँ पर कॉल्स बहुत अच्छे क्वांटिटी में बाय हुए हैं, पुट्स सेल करे गए हैं, तो यहाँ पर दोनों ही साइड से ये डेटा बुलिश डेटा दिखा रहा है। खास ही खास इंडेक्स फ्यूचर्स में भी बहुत अच्छी बाइंग हुई है आज, ठीक है। तो ओवरऑल अगर हम चार्ट्स की बात करें, चार्ट्स की बात करता हूँ यहाँ पर, तो चार्ट्स बुलिशनेस दिखा रहे हैं, ठीक है, खासकर बैंकिंग सेक्टर में, जैसा मैंने आपको कहा कि मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, Bank Nifty ब्रेकआउट दे चुका है, एक फॉलोअप अगर मार्केट दे देता है तो हमें थोड़ा सा और अच्छा कंफर्मेशन मिल जाएगा। जैसा कि हमने डिस्कस किया था, Nifty थोड़ा स्ट्रगल कर रहा है पर Bank Nifty काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर, ठीक है। ओपन इंटरेस्ट या ओपन इंटरेस्ट की बात करेंगे तो वो भी अच्छा खासा बुलिशनेस दिखा रहे हैं, पीसीआर भी अच्छा बुलिशनेस दिखा रहा है, ठीक है। आज पुट्स काफ़ी ऐड हुए हैं। एफआई ऑप्शन और फ्यूचर्स डेटा देखेंगे तो वो भी बुलिशनेस दिखा रहा है अभी, ठीक है। तो मैं अभी कहूँगा कि थोड़ा सा रुके, कल थोड़ा सा प्राइस एक्शन देख के आप करिए। अगर मान लीजिए कल के दिन थोड़ा सा गैप अप मार्केट ओपन हो जाता है तो थोड़ा आपको प्राइस एक्शन देख के मार्केट में ट्रेड करना पड़ेगा कि मार्केट क्या यहाँ ओपन होकर, मान लीजिए ये क्लोजिंग प्राइस है, यहाँ पर ओपन होकर मार्केट नीचे साइड पर आकर फिर अप साइड पर ब्रेकआउट दे रहा है, ठीक है, या फिर मार्केट फ्लैट ओपन होकर अप साइड पर ब्रेकआउट दे रहा है, ठीक है, या फिर मार्केट तुरंत इसी क्लोजिंग प्राइस से भी नीचे आ गया है, ठीक है, तो थोड़ा सा आपको कॉन्शियस कॉशियस हो जाना पड़ेगा, फिर थोड़ा सा ट्रेड अपना हाथ रोक के करेंगे, ठीक है। तो ये तो जैसा हमने कहा कि बैंक्स बुलिश दिखाई दे रहे हैं अभी, और आ, आ, थोड़ा सा फॉलो अप अगर हमें मिल जाएगा तो हमें कंफर्मेशन, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा मार्केट में बुलिश साइड पर ट्रेड लेने के लिए। पर बैंकिंग तो मुझे लग रहा है, बैंक्स तो लग रहा है कि अच्छा खासा बुलिशनेस दिखा रहे हैं। Thirty nine thousand eight fifty के ऊपर आप बाय कर सकते हैं और यहाँ पर टारगेट मुझे लगता है कि फोर्टी थाउजेंड के अराउंड आपका हो जाएगा यहाँ पर, नॉट इमीडिएटली पर फिर भी कल एक दो दिन में मिल जाएगा आपको। पोजिशनल पुट सेल कर किए जा सकते हैं अगर मार्केट में आपको फॉलोअप दिखता है Bank Nifty में या Nifty में भी, ठीक है। रिस्क लेना है अगर आप तो Bank Nifty में कर सकते हैं, बाकी Bank Nifty अच्छा स्ट्रांग दिख रहा है अभी के लिए, ठीक है। तो ये तो रहा हमारा Nifty Bank Nifty का एनालिसिस। बढ़ते हैं Dollar के एनालिसिस की तरफ। Dollar भी हमने पुट सेल के लिए यहाँ पर बोल रखा था कि यहाँ पर चूंकि हमें एक अच्छा रिजेक्शन दिखाई दिया तो यहाँ पर पुट सेल किए जा सकते हैं और स्टॉप लॉस आपका फिफ्टी डी एम ए जो है, ये फिफ्टी डेली मूविंग एवरेज जो है ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। अगर मार्केट इसके नीचे आता है तो आप यहाँ पे अपना ट्रेड से स्क्वायर ऑफ करके निकल जाएंगे, ठीक है। ये हमने प्लान यहाँ पर किया हुआ है। तो मुझे लगता है यहाँ पर कोई बड़ा डिस्कशन की अभी ज़रूरत है, अभी भी अपसाइड रेंज पर ही है मार्केट भी, तो जब तक अपसाइड पर है तब तक यहाँ पर आप अपने पुट सेल में बने रहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये तो रहा मेरा Nifty Bank Nifty Dollar का एनालिसिस। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है ये जो इस बार का ब्रेकआउट है क्या ये सस्टेन हो पाएगा, ठीक है, क्या बैंक सस्टेन कर पाएंगे, Nifty सस्टेन, Nifty भी सस्टेन कर पाएगा, ठीक है। तो आप अपने व्यूज़ मुझे बता सकते हैं, ठीक है, कम्युनिटी सेक्शन में डिस्कस कर सकते हैं। और हमेशा की तरह कि कैपिटल आपका है, सोच समझ के आपको ट्रेड करना है, नहीं समझ में आ रहा तो मत ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए। So have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.